सभी साथियों को मेरा नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आज 3 सितंबर के Indian Express एनालिसिस में। Good morning everyone and welcome to today's Indian Express analysis. So let us begin without any further delay. पहले पेज पे ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने उत्तर प्रदेश में और विशेषकर जो बुलडोज़र जस्टिस का चलन चला है इसको लेकर अपनी कमेंट्री करी है। Supreme Court questions bulldozer justice will lay down pan Indian norms for due process. Uttar Pradesh और मध्य प्रदेश हाईलाइट में रहा था कि बुलडोज़र न्याय करा जा रहा था, जिनको अपराधी मतलब सिर्फ घोषित हुए अपराधी, मतलब अभी कोर्ट में ट्रायल चल रहा है, उससे पहले ही सरकार उनके घरों को तोड़ना शुरू कर दिया था। पॉपुलिज्म का यहाँ पे एंगल निकल के आता है कि जनता का पॉपुलिस्ट व्यू लेने के लिए और अपीजमेंट के लिए, क्योंकि जब तक आप पहली बात तो किसी का ऐसे घर नहीं तोड़ सकते हैं कॉन्स्टिट्यूशनली। दूसरी बात, सुप्रीम कोर्ट ने ये भी क्लियर करा कि सिर्फ इस, इस आधार पे आप दूसरों का घर तोड़ रहे हैं कि वो सो कॉल्ड अपराधी कहा गया है, घोषित नहीं हुआ है, कहा गया है। Pointing to concerns over bulldozers being used to demolish the houses of people accused of some crime in some states. It is a position of law. How can any, how can anybody, anybody's house be demolished only because he is an accused, even if he is a convict? It can't be done without following the procedure as prescribed by law. इसीलिए जस्टिस साहब ने, के वी विश्वनाथन जी ने इसको एड्रेस करा। Bulldozer justice helped UP CM Yogi Adityanath build a political brand and was copied in other states. Basically मैंने आपको बताया ना, यहाँ पे क्या पॉइंट निकल के आ रहा है, populism, populism approach, populism appeasement, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को खुश करने के लिए, पॉलिटिकल गेन लेने के लिए ये पॉलिटिकल स्टंट के रूप में करे जाने लगा। देखिए, लॉ एंड ऑर्डर होता है एक चीज़, ठीक है। अब समाज में आप एक नैरेटिव बनाते कि भैया ये पर्सन जो है ये अपराधी है, आपने उसका मीडिया ट्रायल करा है बेसिकली, जो आपने उस पर पहले मीडिया ट्रायल चलाया और मीडिया ट्रायल चलाने के बाद आपने मौका दे के उसका आवाज़ जो है वो तोड़ दिया, ठीक है। पॉपुलिज्म, ये देखिए, ये गलत प्रैक्टिस के रूप में अन्य राज्यों ने अपनाया है, क्योंकि इसका फ़ायदा मिला उत्तर प्रदेश में योगी आदित्यनाथ जी को, इसका फ़ायदा मिला था। जो लोगों को कानून की समझ नहीं होती, जो लोग थोड़े से आपका अनभिज्ञ होते हैं प्रोसीजर ऑफ लॉ को लेकर, उन लोगों को खुशी इस बात से होती है कि यहाँ पे तो देखो एक व्यक्ति था, उसने ये काम करा तो सरकार ने उसका घर तोड़ दिया, एक्स वाई जेड।
देखिए, अनटिल अनलेस कोई इलीगैलिटी है, सुप्रीम कोर्ट ने कई बार क्लियर करा है कि आप ऐसे पॉपुलिज्म अप्रोच को लेकर कानून को अपने हाथ में ना लें और लीगल फ्रेमवर्क के दायरे में काम करिए। आगे बढ़ते हैं। बाकी इंडिया ने सिंगापुर के साथ कई समझौते करे हैं सेमीकंडक्टर हेल्थ को लेकर, और, अ, हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी ब्रुनाई और सिंगापुर की यात्रा पे भी मेरे ख्याल से अब तक जा चुके होंगे। Prime Minister Narendra Modi is headed to Brunei and Singapore Tuesday. India and Singapore are looking at a number of new forward-looking futuristic areas of cooperation in semiconductors, digitization, skill, health, advanced manufacturing and connectivity. तो सिंगापुर तो वैसे ही बहुत एडवांस अपने आप में है ही जगह तो, और अभी हाल ही में सिंगापुर के नए प्राइम मिनिस्टर भी बने थे लॉरेंस वोंग। तो आप इसमें ये याद रखिएगा कि सिंगापुर के नए प्रधानमंत्री कौन है, वो हैं Lawrence Wong. Lawrence Wong current affairs में आपको काम आ जाएगा। आर्टिकल्स में आते हैं तो यहाँ पे मानसून कंफर्ट है, not removing export curbs how would cause unmanageable problem of plenty in rice and sugar down the line. A good south west monsoon रहा हमारा अब की बार। India receive seventy five seven point five percent above long period average rainfall. हमें लगभग सात दशमलव पाँच प्रतिशत ज़्यादा बारिश पाई है, with nine percent and fifteen percent surplus in July and August. हमारा जो इस बार बहुत बढ़िया करके पानी पहुंचा है फसलों तक। On August 2019, the ban on sugar mills to produce ethanol directly from cane juice, syrup or intermediate stage B heavy molasses imposed last December was lifted. Mills distilleries have also been allowed to use up to 2.3 million tons of rice from the FCI stocks for ethanol production after they were barred since July 2023. Basically सरकार ने कई कारणों से बैन लगाए थे, मगर उनको समय रहते खोल दी गई। बट जैसे कि शुगर का इस्तेमाल करना शुगर इंडस्ट्री में, राइस का इस्तेमाल भी करना एथेनॉल में प्रोडक्शन में, मगर अभी हमें और चीज़ करने की ज़रूरत है। The Minister of Commerce, Consumer Affairs and Food, Pralhad Joshi, said the government is thinking of relaxing the prohibition on white non-basmati rice exports. असल में हमारा इतना बढ़िया प्रोडक्शन हुआ है कि हमको ज़रूरत है कि हम इसको ना समय रहते आ, आपका एक्सपोर्ट करें वर्ल्ड पे, ठीक है, अन्य देशों में हम इसको भेजें। एक्सपोर्ट करने से जो सरप्लस है हमारा उसको सही दाम से सेल भी हो जाएगा और बदले में भारत को इनकम भी जनरेट होगी।
Relaxing the prohibition of white non-basmati rice exports also effective since July 2023, given the 45.5 metric ton of rice is public warehouses on August 1, the highest ever for this. और हमारे जो वेयर हाउसेज हैं, गोदाम हैं, वहाँ पे लगभग पैंतालीस दशमलव पाँच मैट्रिक टन चावल पड़ा हुआ है, जो कि हाईएस्ट अब तक के डेटा में। The government must in fact even dispense the twenty percent duty on parboiled non basmati rice for and nine nine fifty dollars ton minimum export price restrictions on basmati shipments. मतलब सरकार को इस समय राइस के एक्सपोर्ट्स पे ध्यान देना ज़रूरी है। एक्सपोर्ट बैन होने से और डिमांड बढ़ रही है कि प्याज और पल्सेस को भी जो रोका हुआ है गवर्नमेंट ने एक्सपोर्ट होने से, ये खोलें ताकि हम अपने सरप्लस को सही दाम में बेच सकें और हमारा जो फूड लॉजिस्टिक्स है वो मेंटेन रहे। Shifting gears in anticipation of evolving supply situation is something the government is least adept at. अच्छा, यहाँ पे एक थोड़ा सा पॉलिसी में कमी ये देखी जा रही है कि सरकार अगर मान, ये दिक्कत ही आ रही है असल में। आप आप देखिए क्यों बैन लगा, देखिए बैन लगाना फिर हटाना, ये सब ना मार्केट को अंडरस्टैंड करते हुए करना चाहिए, है ना। आप बिल्कुल ज़रूरत है आप बैन लगा दीजिए और जब मार्केट चेंज हो गई है तो हटा दीजिए। यहाँ पे पॉलिसी में जो मैंने भी आर्टिकल्स पढ़े कहीं, ये निकल के आ रहा है कि गवर्नमेंट गियर शिफ्टिंग में बहुत ही मतलब लूजली काम करती है, ठीक है। अब अगर बैन लगा दिया तो लगा दिया, मतलब अगर अगर इन्होंने ये डिसाइड कर लिया कि अब जो है हमारी ये पॉलिसी पहले गियर में रहेगी, तो जब लोग सुझाव दे रहे हैं कि आप इसे सेकंड गियर में शिफ्ट कर दीजिए, अब गाड़ी को आगे बढ़ाना है, अब थर्ड में कर दीजिए, तो यह पॉलिसी शिफ्टिंग में बहुत ही नॉन इंटरेस्ट है गवर्नमेंट का। जब तक विरोध नहीं हो जाता तब गवर्नमेंट ये काम नहीं करती है। तो गवर्नेंस में हमें ये भी जानना है कि we should adapt with changing environment. देखिए तब जब एक्सपोर्ट बैन करा था जुलाई तेईस में, तब की कंडीशन अलग थी, अब की कंडीशन अलग हैं। अब वही एक्सपोर्ट बैन होने से जो हमारा गोदामों में रखा रह गया, रखा रह गया, रखा रह गया, इतना पाइलअप हो चुका है कि हमें उसे समय से निकालना पड़ेगा, इससे पहले वो ख़राब ना हो जाए। और अभी जो अभी सही मार्केट भी सही है, हमें सही दाम पे उस सबसे रिटर्न मिल जाएगा। तो ये भी एक्सपर्ट्स बार बार कह रहे हैं कि गवर्नमेंट को थोड़ा सा पॉलिसी में ध्यान देना चाहिए। Shifting gears in anticipation of evolving supply situation is something that government is least adept at. With its trade policy skewed in favor of consumers and biased against producers, it results in periods of low supply with higher prices being followed by that of oil high supply areas.
The familiar cobweb model, whose effects are accentuated by the clamping of export and stock controls during the former and non-action in the latter event, while food inflation remains a concern. The government should be equally watchful of price collapses, whether in soybean or moong. India cannot afford farmer loss uh, in reducing interest in cultivation of oil seeds. अब इसमें इतनी जो अंग्रेजी बताई है, इसमें कहना क्या चाह रहे हैं? कहना इसमें ये चाह रहे हैं कि गवर्नमेंट को पहली बात पहली बात समय रहते गियर बदलते जाना चाहिए। गियर किसका? पॉलिसीज़ का। आपको ज़रूरत लग रही थी मार्केट को रोक के रखना है, प्रोडक्शन को भी कंट्रोल में रखना है, आपने ब्रेक लगा दिया, लगा दीजिए। मगर जब मार्केट इवॉल्व कर चुका है तो आप अलाउ कर दीजिए एक्सपोर्ट को, ताकि हम सरप्लस को बेच सकें अपना, है ना, एक अच्छे दाम पे फ़ायदा। दूसरी बात है, इस आर्टिकल में ये भी आरोप लगाया इस पैराग्राफ में कि government is more consumer centric, consumer centric than producer centric. Producer का भी ध्यान रखिए, प्रोड्यूसर का आपको ध्यान रखना पड़ेगा, वरना आने वाले समय में पल्सेस और क्रॉप्स के फ्लक्चुएशन ज़्यादा हो जाएंगे प्राइसेस में। India can not afford farmer losing interest in cultivating, मतलब वो यहाँ पे सीधे सीधे कह दिया गया कि भैया आप प्रोड्यूसर का जो हमारा कृषक है, सरकार को इसका भी ध्यान रखना पड़ेगा, उसी के आधार पर कृषि हमारी मजबूती से चल रही है। आगे बढ़ते हैं। टू डू जस्टिस, यहाँ पे जो नेशनल जुडिशियल कॉन्फ्रेंस थी डिस्ट्रिक्ट जुडिशरीज की, उसमें हमारी प्रेसिडेंट मैम ने ये कहा था कि ब्लैक कोर्ट सिंड्रोम एक टर्म दिया है। असल में ये कोई सिंड्रोम नहीं होता है। ब्लैक कोर्ट सिंड्रोम बेसिकली उन्होंने ये कहा है कि लोगों को अदालत जाने से ना घबराहट होने लग गई है कि बहुत समय लगता है, खर्चा हो जाता है, पंद्रह पंद्रह साल बीस बीस साल तक केस चलता रहता है, पैसा खर्च होता रहता है। तो उन्होंने ये कहा है प्रेसिडेंट मुर्मू जी ने कि हमें, उन्होंने जुडिशरी के लिए भी कहा है कि जुडिशरी जो डिस्ट्रिक्ट जुडिशरी है उसको समय रहते केसेस का केसेस का डिस्पर्सन करना चाहिए, वो केसेस को ना कि आगे बढ़ाते रहें। डिस्ट्रिक्ट जुडिशरीज में क्या दिक्कत आती है कि अगर केस लग भी जाता है किसी का तो वो इतना लंबा जाता है किसी भी कारण से कि लोगों का फिर ट्रस्ट चला जाता है कि यार कौन कोर्ट कचहरी जाएगा, फिर उतना खर्चा भी हो जाता है। खर्चे की तो बात नहीं है, यहाँ पर उन्होंने डायरेक्ट एड्रेस कोर्ट जजेस को करा है और जजेस को ये कहा है कि आप लोग अच्छी पॉलिसीज़ के माध्यम से और अच्छी निष्ठा के साथ स्ट्रीमलाइन करिए डिस्ट्रिक्ट जुडिशरी को, स्ट्रीमलाइन करिए अंडर ट्रायल्स को, ख्याल ख्याल रखिए, केसेस में प्रयास करिए डिले ना हो, किसी प्रकार की मैल प्रैक्टिस को रोकने का प्रयास करिए।
सरकार ने कई इनिशिएटिव्स करे हैं सुप्रीम कोर्ट के साथ, ministry of law and justice के साथ, ई ई कोर्ट्स का करा है, नेशनल जुडिशियल डेटा ग्रिड्स का करा है, और आपका कई इनिशिएटिव करे हैं। सुपास है, S U P A C A, सुपास है, फास्टर है। इन सारे इनिशिएटिव को एड्रेस करते हुए ये कहा है कि हमें जुडिशियल इकोसिस्टम को और बेहतर करना पड़ेगा वर्तमान समय के हिसाब से, कि लोग न्यायालय तक जाएं और जाए तो जाएं, उनको समय रहते न्याय भी मिले। जो कि नेशनल जुडिशियल कॉन्फ्रेंस में डिस्ट्रिक्ट जुडिशरी को लेकर थी, जिला न्यायालयों को लेकर थी, तो उसमें उन्होंने ये कहा। और माननीय मुख्य न्यायाधीश सी आई साहब ने, डी वाई चंद्रचूड़ ने ये भी कहा है कि डिस्ट्रिक्ट जुडिशरी लेवल पे ऑल इंडिया जुडिशियल सर्विस को हम देखेंगे। मतलब कि इंडिकेट करा है कि ऑल इंडिया जुडिशियल सर्विस के बारे में भी हम सोच रहे हैं, जो कि डिस्ट्रिक्ट जुडिशरी लेवल पे भर्तियां करेगी all India judiciary judicial services को लेकर। अब देखिए आंकड़े कितने चौंकाने वाले हैं। एट जस्ट फिफ्टी जजेस पर टेन लाख पीपल, प्रति दस लाख लोगों पे सिर्फ पंद्रह जज होते हैं। ये है जुडिशियल इकोसिस्टम की कमी। दस लाख लोगों पे मात्र पंद्रह पंद्रह जज हैं। The figure is far less than the fifty जजेस पर ten lakh recommended by one twenty report of the law commission nineteen eighty seven. मतलब लॉ कमीशन ने 1987 में क्या कहा था? 1987 में लॉ कमीशन ने ये कहा था कि हमारे आंकड़े के हिसाब से अगर हम प्रति दस लाख लोगों पे पचास जज रख पा रहे हैं तो भी ठीक है, मगर आज वर्तमान तक हम जो आंकड़ा टच कर पाए वो है पंद्रह जज प्रति दस लाख लोगों पे। ये है जुडिशियल बर्डन, तभी हमारा जुडिशरी भी उस तरह से काम नहीं कर पा रहा है। एक सौ बीसवीं रपट जो लॉ कमीशन की थी उसमें ये कहा गया था, और ये भी कहा गया है कि इस डिस्ट्रिक्ट जुडिशरी को, खासकर न्यायालयों को, जैसे संघीय संगीन अपराध होते हैं, रेप के, सेक्सुअल हरासमेंट के, और आपका आ, महिलाओं से संबंधित, इनको बहुत ही फुर्ती के साथ और बहुत ही ज़िम्मेदारी के साथ वाइंड अप करना चाहिए। समय रहते काल अवधि में कोई डिले नहीं करनी चाहिए, क्योंकि वुमेन के भी अधिकार है कि वो न्याय पाए, ना कि प्रोसीजरल कमियों के कारण न्याय ना हो पाए। बहुत ही अच्छी बात कही है। डिस्ट्रिक्ट जुडिशरी रिफॉर्म्स को लेकर ये कॉन्फ्रेंस हुई थी।
ये वाला आर्टिकल अच्छा है, मगर मैं इसमें नहीं जाऊँगा क्योंकि आर्टिकल पर लगभग तीन से चार वीडियो बात कर चुके हैं। आरबीआई की जो ग्रोथ रेट, मैं कहता जीडीपी जो ग्रोथ रेट आपकी सिक्स पॉइंट सेवन परसेंट आ रही है फाइनल क्वार्टर में, पच्चीस के पहले क्वार्टर में, ये चिंता का विषय है। कृषि भी इसका कारण है, आप इसका अध्ययन कर लीजिएगा। और मैं इसको जूम कर दिया है। उम्मीद लगाई गई थी कि आठ परसेंट या कम से कम सात दशमलव दो परसेंट तो होगी, मगर वो बहुत ही नीचे जा रही है। उत्पादन, प्रोडक्शन और कई पॉलिसीज़ के पीछे इसका कारण है। It takes a forest, green biodiverse corridors can increase resilience of cities. Radha Goenka ji कहती हैं कि अपन को ग्रीन इकोसिस्टम बनाना पड़ेगा, तभी हम क्लाइमेट चेंज को और शहरों को अच्छा बना पाएंगे। If you had to choose between living in thriving forest full of organisms including apex predators और in desert with barely any life, where would you choose to live? पहला ही प्रश्न कहा है कि अगर आपको रहने का अवसर दिया जाए रेगिस्तान और जंगलों में, तो आप कहाँ पसंद करेंगे? Forests are complex ecosystems of diverse organisms that interact with each other. At an individual level, all living organisms in the forest are motivated to survive and reproduce, yet they are all connected and play a critical role in maintaining a fine balance in the large ecosystem. तो जंगल में हर प्रकार के ऑर्गेनिजम्स रहते हैं, अपनी फूड चेन, अपनी फूड वेब होती है, एक बैलेंस मेंटेन रहता है और सब ज़िंदगी जीते रहते हैं। In early 20th century, the Yellowstone National Park in the USA was in a deplorable condition, with a large part of its land barren with dying plants. In an experiment to restore ecosystem, 135 grey wolves, which were heavily hunted and almost extinct, were reintroduced to the park. In the years before the reintroduction, the larger deer and elk population led to overgrazing, increasing soil erosion. वो कह रहा था कि येलोस्टोन नेशनल पार्क जो यूएसए में है, वहाँ पे एक, एक समय ऐसे आ गया था कि पूरा बंजर हो गया था। कारण क्या था कि वहाँ पे डियर की प्रजाति, जो बड़े बड़े डियर होते हैं, आप अगर कभी डियर देखेंगे तो बहुत बड़े बड़े होते हैं, है ना। एक दिन एक तो मूज भी होता है, आप कभी देखिएगा मूज, वो तो आदमियों से बड़ा होता है ना। हम लोग अगर खड़े हैं ना मूज, तो मूज हमसे बड़ा होगा, इतना बड़ा।
आप गूगल पर करिएगा मूज़ को, बहुत बड़े होते हैं मूज़, और डियर भी कई प्रजातियाँ होती हैं। तो ये आपका वहाँ पे क्या हुआ, येलोस्टोन नेशनल पार्क में पूरे पूरे बैरन हो गया। क्यों? डियर की और एल्व्स की पॉपुलेशन इतनी बढ़ गई कि वो लोग पूरे पूरे घास चर गए, मैदान पूरे ग्रेजिंग कर करके पूरा ग्रीनरी ख़त्म कर दिया। उससे क्या हुआ, बैलेंस इम्बैलेंस इम्बैलेंस हो गया और बंजर भूमि होने लग गई, क्योंकि मृदा का क्षरण होना शुरू हो जाता है, सॉइल इरोजन शुरू हो जाता है। अगर आप पेड़ पौधे हटा देंगे, घास फूस हटा देंगे। इसके लिए क्या करा सरकार ने, ग्रे वुल्फ, बड़े वाले जो वुल्फ होते हैं 135, उनको वापस से रिलोकेट करा यहाँ पे, जो पहले ख़त्म हो गए थे। ख़त्म कैसे हो गए थे? शिकार करते लोग इनका, जो अमरीकी लोग बहुत शौकीन होते हैं शिकार के, वो लोग शिकार करते थे। शिकार कर करके इतना ग्रे वुल्फ को मार दिया कि जब कोई प्रेडेटर ही नहीं बचा तो एल्फ की पॉपुलेशन बढ़ना शुरू हो गई डियर वीयर की आपकी। अब सरकार ने फिर से क्या करा, ग्रे वुल्फ को इंट्रोड्यूस कर दिया, ग्रे वुल्फ को इंट्रोड्यूस कर दिया, बैलेंस क्रिएट हो गया। अब नेचर अपने हिसाब से समय समय पे घास फूस पेड़ पौधे उगाता रहा। देखिए अगर ना मान लीजिए कि ये डियर है, मान लीजिए अभी ऐसी काल्पनिक डियर है, और ये है वुल्फ, थोड़ा बड़ा ही बनाते हैं क्योंकि अमेरिका वाला वुल्फ तो बहुत भयंकर होता है, है ना। होता क्या है, एक बैलेंस होता है। डियर ग्रीनरी घास फूस कुछ समय समय पे चढ़ता रहता है, खाता रहता है, वहाँ पे नई उग के आती रहती है। ये इसको खाता रहता है तो ये चला जाता है। जब ये डियर चला जाएगा तो घास उगने का समय मिल जाएगा, रीजनरेट होने का। अगर ये ग्रे वुल्फ ही नहीं रहेगा तो डियर कोई ख़तरा ही नहीं रहेगा, डियर अपना मस्त खाता रहेगा। तो जितने जितनी दर से ये घास उगेगी, जिस रेट से ये घास उगेगी, जो डियर खाते हैं, पत्ते वत्ते खाते हैं, उगने से पहले ही ख़त्म होना शुरू हो जाएगी। और एक पॉइंट आएगा कि यहाँ से ही बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। ये हो येलोस्टोन नेशनल पार्क में ये होने लगा था कि बैरन होने लग गए थे, इकोसिस्टम आपका डिस्ट्रॉय होना शुरू हो गया था। Balance is important. More than 75% of flowering plants globally need insects and animals to pollinate them. Flowering plants को इंसेक्ट और एनिमल पॉलिनेट करते थे, हम जानते हैं।
Beside the complex interdependence of plant and animal kingdom, there is the fascinating fungal kingdom which con- connects trees and plants. Fungi will include mushrooms, are mostly on the roof of plant and trees. Many scientists believe trees that talk to each other through this underground network. और ये मतलब एक पूरा जंगल अपने आप में इकोसिस्टम है, यानी एक फूड वेब है। ऐसे इसे साइंटिस्ट वर्ल्ड वाइड वेब भी कहते हैं कि जड़ों के माध्यम से, मशरूम्स की जड़ों के माध्यम से ट्रीज कनेक्ट करते हैं एक दूसरे के साथ, अपनी रूट्स के माध्यम से ट्रीज कनेक्ट करते हैं एक दूसरे के साथ। Observing nature makes you realize that nature is very intelligent. Hence the term natural intelligence, just like artificial intelligence, we have only scratched the surface in our understanding. हम तो अभी जान भी नहीं पाए हैं प्रॉपरली कि नेचर काम करता कैसे है, इतना स्मार्ट और इंटेलिजेंट है। वही इन्होंने यहाँ पे बताया हुआ है। फिर हम मुद्दे पे आ रहे हैं इनके तो। So how do we build biodiverse spaces. चलो इतनी बातें बता दी बढ़िया बढ़िया ग्रीनरी के बारे में, हम कैसे करें इसमें योगदान अपना। Studying trees and organism that are native to an area is the first step. पहले आप अध्ययन करिए कि किसी क्षेत्र में कौन से प्राणी, कौन से जीव जंतु वहाँ के लोकल हैं, नेटिव हैं, प्लांट्स, ट्रीज, एनिमल्स, तब आप उनके रिस्टोरेशन पे काम करिए। Mumbai is home to remarkable biodiversity with thriving biodiverse protected for forest. Sanjay Gandhi National Park है, सिटी के पास में ही है, ठीक है। With large amounts of mangroves and wetlands on its coast, the city has a lot of native land and marine biodiversity. Of course, the recent over-concretization of the island city with excessive buildings and road is posing a grave threat to the biodiversity. अब जो हमने बहुत बड़ा शहरीकरण कर दिया है, कंक्रीट बिछा दिए हैं, उससे हमारा जो है ग्रीन कवर कम होता जा रहा है। To counter the coastal erosion we can protect mangroves. हम इसका सोल्यूशन क्या है? मैंग्रोव्स को बचाइए। And natural marine habitats, we can invest in more sewage treatment plant. जो आपके मैंग्रोव्स के पास नाले रिलीज़ कर रहे हैं, हम सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट लगा के उन हार्मफुल केमिकल्स का असर कम कर सकते हैं। For land biodiversity we should plant native species of trees. और रही बात ज़मीन की, लैंड की, तो आप नेटिव स्पीशीज़, ट्रीज़ के जो नेटिव स्पीशीज़ हैं उनको प्लांट करिए। उनको प्लांट करने से बायोडाइवर्सिटी वहाँ की बैलेंस रहेगी। We can create habitat corridors for the organisms that are in park can multiply. और हम उनको ग्रो करने का मौका दें, जानवरों को भी, उनके चलन आने जाने के लिए, चलने फिरने के लिए, एक totally undisturbed ecosystem. Medellin in Colombia created a similar network of green corridors. It led to a cleaner air and a drop in the 2 degree temperature in the city. और कोलंबिया की मेडेलिन में भी ऐसा प्रयास करा गया था और बिल्कुल कामयाब रहे थे। शहर का तापमान 2 डिग्री कम हो गया था। तो हमको रीजनरेट करने की ज़रूरत है अर्बन स्पेसेस को एक और बार से। आगे बढ़ेंगे अगले आर्टिकल की ओर। ये ब्राज़ील के सुप्रीम कोर्ट को लेकर आर्टिकल है, क्योंकि यहाँ पे एक्स प्लेटफॉर्म को बंद कर दिया गया है, बैन कर दिया गया है। एक्स अब अपन बोले तो ये है ट्विटर, जो पहले ट्विटर था। अब असल में हर किसी के दिमाग में ट्विटर ऐसा बैठ गया कि हर कोई इसको ट्विटर ही बोलता है। सुप्रीम कोर्ट ने निर्णय क्या दिया है कि सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा कि हमने एक्स को कहा था कि आपका जो प्लेटफॉर्म है उस पर लोग अलग अलग प्रकार की टिप्पणियाँ करते रहते हैं, कुछ सरकार को गिराने का प्रयास कर रहे हैं, सरकार को, लोगों को मोबिलाइज़ करने का प्रयास कर रहे हैं। आप अपना यहाँ पे एक कंप्लायंस ऑफिसर और कंप्लायंस ऑफिस बनाइए, जो कि अगर ऐसा कोई भी काम हो रहा है तो एक्स जिम्मेदारी ले अपने प्लेटफॉर्म की। एक्स ने कहा था भैया ऐसा कुछ नहीं होगा, ये एक फ्री प्लेटफॉर्म है, फ्रीडम ऑफ स्पीच है, यहाँ पे लोग को जो कहना है कह सकते हैं, हम इनको इसमें कुछ नहीं करेंगे। तो ब्राज़ील कोर्ट ने कह दिया ठीक है भैया, आप फिर आपको समय दे रहे हैं, आप इतने में अगर ना, ना कर पाओ तो हम बंद कर देंगे आपका प्लेटफॉर्म। असल में ब्राज़ील में अभी ना बहुत स्थिति गड़बड़ चल रही है। ब्राज़ील में सत्ता के ख़िलाफ़ टोटल पैनिक सा क्रिएट हो गया है। वहाँ की लोकल परेशानियाँ हैं, पॉपुलर लोगों को ट्रोल करा जा रहा है, लीडर्स को, जनता का एक उबाल सा है ब्राज़ील में इसमें। मस्क ने ये कहा भैया फ्रीडम ऑफ स्पीच है, फ्री स्पीच है, मैं किसी को क्या बोलना है ये नहीं कहूँगा, और जो वो बोल रहा है उसके लिए मैं उसे अपराधी भी नहीं बनाऊँगा। इसको लेकर उन्होंने एक्स को बंद कर दिया। Elon Musk, the owner of X, has been on a months-long feud with the judge, Justice Alexandre de Moraes. Starlink, Musk's satellite internet service, told Brazil National Telecommunication Agency on Sunday that it would not comply with the order to block the platform. There are more than 20 million users of X in Brazil, making it company's fifth largest market in the world after Japan, India, and Indonesia, and the UK. Justice Moraes, जो जज साहब हैं ये, on April 7, Justice Moraes accused Musk of waging a disinformation campaign. उन्होंने कहा कि कैंपेन चल रहा है ट्विटर पे, एक्स पे, सत्ता के खिलाफ। He referred to Musk's action in his order, saying the flagrant conduct of obstruction of Brazilian justice, incitement of crime, public threat. मतलब वही कि आप लोग सत्ता को हटाना चाहते हो, प्रोटेस्ट वगैरह में आप आग लगा रहे हो, दुनिया भर की चीज़ें। फिलहाल एक्स ने कह दिया ठीक है अपन करना बंद कर दीजिए, है ना। अगला आर्टिकल है प्लान फॉर फार्मर, ये आप पढ़ लीजिएगा, मैं इसको बस जूम कर दे रहा हूँ कि कुछ आर्टिकल खुद भी तो पढ़ने चाहिए।
बाकी आज ही रखते हैं। अपना कीमती समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो। बाकी जो भी करंट अफेयर्स यहाँ पर डिस्कस नहीं कर पाएँ वो हम वेबसाइट में डाल देंगे। वेबसाइट का लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है।